विपक्ष तो लगातार अपनी भूमिका निभाते हुए मोधी सरकार की घिराबंदी करता ही रहता है लेकिन अब मोधी सरकार अपने ही एक दिगज मंत्री के सवालों से घिर गई है परिवन मंत्री नितिन गटकरी ने वित्यमंत्री निर्मिला सीता रमन को चिठी लिखर सरकार के एक टेक्स सिस्टम की आलोचुना कर उसे हटाने की मांगी है तो क्या कहा नितिन गटकरी ने अपनी ही पार्टी से देखे इस डिपोर्ट में मोधी सरकार आए दिन अपनी नीतियों को लेकर विपक्ष के निशाने पर आती ही रहती है लेकिन अब मोधी सरकार के ही एक दिगज मंत्री ने अपनी सरकार की नीतियों पर सवाल या निशान खड़े कर दिये है बतादे की सडक और परिवन मंत्री नितिन गटकरी ने वित्यमंत्री निर्मिला सीता रमण को ही एक चिठी लिखी है चिठी में गटकरी ने Life for Medical Insurance प्रीमियर से GST को हटाने की मांग की है बतादे की इस प्रीमियर में 18% की GST वसूली जाती है जिस पर गटकरी ने आपत्य चताई है उनका कहना है की Life for Medical Health प्रीमियर पर 18% टैक्स लगाना जिन्दिगी की अनिशिताओं पर कर लगाने के जैसा है बतादे की गटकरी अपनी बेबाकी के लिए जाने जाते हैं एक बार फिर इसी मिजाज का परिचर देती हुए गटकरी ने अपनी ही सरकार से सवाल किये हैं अब तक तो विपक्षी सरकार की नीतियों पर सवाल उठाता रहा है लेकिन अमूदी सरकार की मंत्री भी खुल कर अपनी सरकार की नीतियों पर उंगली उठा कर उसमें बदलाव की मांग कर रहे हैं और उस पर नितिन गटकरी जैसे दिगज के इंद्री मंतरी का वित्य मंतरी को पत्र लिखना इस बात को पुक्ता करता है कि बीजेपी में सब कुछ पहले जैसाल नहीं है अब सरकार की खामियों को विपक्ष के नेता ही नहीं बलकि उनके ही मंतरी खुद बाखुद उजागर कर रहे हैं बीबी लाइफ की रिपोर्ट